YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो हरियाणा की राजनीति में नोटिस वर्सेस नोटिस आ गया है। नोटिस का जवाब नोटिस से देने की तैयारी जो है वो अब की जा रही है। तो वहीं इस मुद्दे पर इनेलो नेता से Khabrain Abhi Tak ने खास बातचीत की।
दो राजनीतिक दलों के बड़े नेताओं की तीखी बयानबाजी के बाद अब लीगल कार्रवाई का सिलसिला शुरू हो गया है। इंडियन नेशनल लोकदल के सांसद की तरफ से एक नोटिस हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री को भिजवाया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि आपने उनको नशेड़ी यानी नशे में रहने वाला व्यक्ति कैसे कहा। इसी मुद्दे पे बात करते हैं रविंद्र ढुल से, जो उनके वकील हैं, सांसद साहब के वकील हैं। किस बात का नोटिस थमा दिया आपने अनिल विज को, स्वास्थ्य मंत्री हरियाणा को?
देखिए, सांसद साहब ने पिछले महीने एक स्वास्थ्य विभाग में घोटाले की वो कराई थी, खुलासा किया था। उस घोटाले के खुलासे के बाद हमने जो है इनसे रिक्वेस्ट की थी हरियाणा सरकार से कि आप इस मामले को संज्ञान में रखें और इसमें जो है तुरंत कार्रवाई करके भ्रष्टाचारियों को जो है पकड़ा जाए। उसके बाद में अनिल विज जी के द्वारा जो है एक बेहूदी बयानबाजी की गई। उनका ये कहना था कि दुष्यंत जी नशे में रहते हैं, उनको जाकर के जो है किसी रिहेबिलिटेशन सेंटर में अपनी जांच करानी चाहिए। तो इसलिए हमने जो है वहाँ पर सोचा और ये नोटिस भेजा है।
अगर वो माफी मांग लेते तो क्या बात खत्म हो जाएगी या बात आगे बढ़ेगी?
डेफामेशन के अंदर इस प्रकार का प्रावधान होता है कि यदि माफ़ी मांग ले कोई व्यक्ति तो उसके बाद में जिसका जिसका को डिफेम किया गया है वो उनके पास में अधिकार होता है कि इस मामले में कार्रवाई दोबारा करना चाहें ना करना चाहें। तो इसका मामले का मेरे हिसाब से अधिकार दुष्यंत जी के पास ही रहेगा कि वो ये देखेंगे कि भविष्य में क्या करना है।
अब स्वास्थ्य मंत्री कहते हैं कि वो खुद डेफर्मेशन का केस आपके खिलाफ डालेंगे, आप मानहानि का केस आपके खिलाफ डालेंगे, लेकिन वो खुद डालने के बजाय उनका स्वास्थ्य महकमा डालेगा। क्या जवाब?
देखिए, स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से जो आया है, जिस प्रकार की फीडबैक आई है, उनकी फीडबैक ये आई है कि वो इस प्रकार का नोटिस भेजें कि दुष्यंत जी ये साबित करें कि घोटाला 300 करोड़ का है। तो उसका तो उत्तर मैं बड़ा स्पष्ट रूप से कह रहा हूँ कि मतलब कि ये मानिए कि अनिल विज जी का ये कहना है कि चोरी सौ रुपये की नहीं हुई, दस रुपये की हुई है, तो आप ये साबित करें कि सौ रुपये की हुई है। बजाय इसके कि भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कार्रवाई करने के, वो इसके अमाउंट के अंदर इसको शुरुआत से उलझा रहे हैं ताकि इस मामले में जो है मुद्दा मुख्य मुद्दे से भ्रष्टाचार से भटक करके कहीं ना कहीं अमाउंट पे जाकर के फंस जाए। इसका हम उत्तर देंगे, बाकी ये बिल्कुल तर्क कानूनी रूप से टिकने वाला नहीं है।
इन प्रोसीडिंग में अगर आगे तक बढ़ा जाए तो क्या लगता है कि आगामी इसमें हो क्या सकता है? क्या सजा का भी प्रावधान है अगर फैसला आप लोगों के पक्ष में आ जाता है तो?
बिल्कुल, क्रिमिनल डेफामेशन में सजा का प्रावधान होता है। सिविल डेफामेशन में यदि हम सिविल करते हैं तो एक रुपये से लेकर के अनलिमिटेड अमाउंट तक हम उसके अंदर क्लेम भी कर सकते हैं, निश्चित रूप से प्रावधान है।
तो ये थे रविंद्र ढुल जी जो साफ तौर पे कह रहे थे कि नोटिस उन्होंने भेज दिया है। अब देखना ये होगा कि स्वास्थ्य महकमे से उनके पास क्या डिटेल्स आती है, क्या नोटिस आता है, उसके अनुसार उस पर कार्रवाई और उसकी जो जवाबी कार्रवाई वो भेजी जाएगी। कुमार रमेश, Khabrain Abhi Tak, चंडीगढ़।